Hello students, welcome back to Prepawn. In the last lecture, we have done Coit India Movement और फिर हमने देखा कि Coit India Movement की शुरुआत में ही कैसे 9 अगस्त को सभी लीडर्स को all over India आरेस्ट कर लिया जाता है. They all were put inside the prison. कोई भी नेता कॉंग्रेस का बाहर नहीं है. किसी तरीके से 3-4 महने movement चलता है. लेकिन December, November तक आते आते एक फिजल आउट हो जाता है. उसके बाद 1942 से लेकर चावालेस तक क्यों बड़ी घटनाएं नहीं हो पाती है. बड़े स्तर पर देखा जाए तो nothing was happening even though छोटे मोटे event हो रहे हैं. सियार फर्मूला आया है, राजगो पाले चारी फर्मूला आया है जिसके बेस पे गांधी जिनना टॉप्स होती हैं. गांधी जी का 1943 में एक फास्ट भी होता है. इस तिंग्स फर देयर बट 1944 के सेकेंड हाफ के बाद फिर वार का decision थोड़ा सा दिखने लगता है. और 1945 की शिर्वात ने बहुत खतम भी होने लगती है. 1944 में वेवल वांटेट टू गो फॉर सम काइंड आफ यू कैन से नेकोशेशन विद कॉंग्रेस मुस्लिम लीग पर चर्चिल वाज नॉट रिड़ी. वेवल किसी compromise from लड़े की तरफ बात करना चाहता है, negotiations करना चाहता है, वो हाला समझ रहा था. 1943 में लिलनित कॉंग को हटा दिया गया था, वेवल had become the wise writer. पर चर्चिल की तरफ से हरी जंडी नहीं मिलती है. यह अल्टिमेटली जो हालात बनते जा रहे हैं, ऐसे में लगने लगा है कि आप by force, सबसे important point यह याद रखना है कि 1942 का जो कोई इंडिया movement था, उसके बाद यह तै हो चुका था, इंडिया could not be held by force anymore. यह तो लोगोंने reaction में बता दिया था, भारत को जबरानब अंग्रेज गुलाम बना कर नहीं रह सकते, यह वेविल on the spot था तो समझ रहा था, चर्चिल was not relenting, चर्चिल नहीं मान रहा है, ultimately 1944, फाइव तक आती आती है, ऐसे हालात बंदे लगे हैं, और फिर होती है शिम्ला कॉन्फरेंस, जून 25 से 14 जुलाई तक होती है शिम्ला कॉन्फरेंस, जिसमें वेविल प्लान के बेस पे होती है शिम्ला कॉन्फरेंस, तो शिम्ला कॉन्फरेंस में एक negotiation किया गया है इंडियन पॉलिटिकल पार्टी से, या कुछ solution निकाल लेगी, कोशिश की गई है, not for independent, but some interim solution, तो वेविल ने शिम्ला कॉन्फरेंस में प्रपोस किया है, री कॉन्स्टिटिशन ओफ वाइस राइस एक्जिकुटिव कॉन्सिल, याद रहे, कुछ इंडिया, I mean कुछ इंडिया से पहले क्रिस्ट प्रपोसल आया था, वहाँ बोला गया था, कि हम आपकी सरकार में ज्यादा भारतियों को ले लेंगे, लेकिन डिफेंस भारतियों को नहीं दे सकते हैं, यहाँ चेंज किया है, कि जो आपकी Central Government Executive Council है, यह टोटली इंडियान हो जाएगी, इंडियान हो सकता है, बस सेना का कमांडर और गवर्नर जर्नल यह अंग्रेज रहेंगे, बाकी और अधर मेंबर्स अधर इंडियान पॉलिटिकल लाइप, मतलब एक स्टेप आगे बड़े हैं, कि हम National Government, जो इंडियान Central Government होंसे, काफी हद तक इंडियान बना डालेंगे. यह पॉला गया है, मतलब सारे मंतरई यह आपके होंगे, बस दो पतांग्रेज़ों के पास होंगे, बस अलमोस्ट आ इंडियान गॉवर्न्मेंट, दूसरी बात इस council में जो members होंगे वो 14 होंगे उसमें 5 members congress से होंगे 5 members muslim league से होंगे 4 members wiseroy तै करेगा जो छोटी पार्टियों से होंगे तो 5 members congress nominate कर सकती है 5 league nominate कर सकती है 4 छोटी छोटी पार्टियों से wiseroy nominate कर देगा 14 member की में council बनाने को ready हूँ आप लोग अपने अपने पांच-पांच member भेज़ दीजिए तो यह this council would have balanced representation of main communities equal proportion of Muslims and caste Hindus कुछ ऐसा उन्होंने बताया है जैसे कि एक Hindu Muslim divide का एक indication सा दिया हुआ है तो दूसा proposal यह है कि दौना communities के बराबर parties के जो community religion के बेस पे दिखाने की कोशिश कर रहे हैं बराबर members होंगे इसमें एस पर government of India Act 1935 क्योंकि अभी वह चल रहा है तो बोला है वेविल ने कि governor general की veto अभी abolish नहीं हो सकती क्योंकि नहीं हलातों में government of India 1935 अमेंट नहीं हो सकता लेकिन हाँ यह इस्तेमाल नहीं होगी इस्तेमाल होगी तो इंडियन के interest में होगी तो जो governor general की veto power है कि वो सारे फैसलों को veto कर सकती है उस पे अभी कोई हम change तो नहीं करेंगे वाट यह है कि इस्तेमाल नहीं किया जाएगा फ्यूचर के लिए कहते हैं इंडिया का dominant status अधिराज का दर्जा दिया जा सकता है और इंडियन्स वूट इंडिया बड़े features shimla conference में discuss किये जाते हैं याद रहेगा shimla conference में गांधी जी was in shimla बट गांधी जी officially was not part of shimla conference remember this gandhi ji was presenting shimla at that time but gandhi ji officially was not part of shimla conference यह याद रखेंगे आप लोग अब यह plan fail हो जाता है shimla में जो conference है वो क्यों fail होती है इसकी वज़े congress के recording यह है कि inadequate है it is completely short of national government national government से कम पे हम रादी नहीं है और इसमें कहीं भी national government बंती दिखाई नहीं दे रही है indefinite है आपके सारे proposals indefinite है इनमें कोई timeline या इसी चीज नहीं बताई गई है तो जो indefiniteness पहले crisp proposal में थी वो आज भी दिखाई दे रही है और जो जो Hindu Muslims की parity आप करने की बात करने religion की बेस पे वो unsatisfactory है this is not acceptable Congress headed by आजाद मुलाना अबुलकलाम आजाद resented being characterized as a caste Hindu organization जब उनने बोला है कि Congress से पांच member आएंगे लीक से पांच member आएंगे तो Congress को कहीं ना कई Hindu organization बताने की कोशिश ची गई जिसके लिए Congress ready नहीं है good number of leaders were there in Congress incidently मौलाना आजाद was leading the Congress delegation in the Shimla conference तो जिन्ना wanted Congress to be dubbed as a Hindu organization so that Muslim league का credential और पक्के हो जाएं बट Congress ready नहीं है इसलिए उनसाटिसफेक्टरी है Congress के लिए Congress ready नहीं है accept करने के लिए it'd be dubbed as a Hindu organization fail होता है league की वजे से भी जिन्ना ने बोला है कि ठीक है पांच members Muslim league के आएंगे लेकिन जो भी पांच Muslim member होंगे league के वो Muslim league ही उनको nominate करेगी no other political party can nominate any Muslim member to this particular executive council कहने का मतलब यह है Congress किसी Muslim member को इस executive council जो 14 member की इसमें nominate नहीं कर सकती और जब league के पास ही ठेका है Muslims को nominate करने का इसका मतलब Muslim league represents the interest of Muslims in India thereby I am waving the way for my own Pakistan based on religion यह वो कहने की कोशिश कर रहा है कि league को ही जिम्मेदारी दी जाए उसके पास absolute veto होगी कि league ही Muslim members को nominate करेगी इस government में कोई और party nominate नहीं कर सकती है एक तो यह जिन्ना की डिमांड है दूसरा जैसे मैंने आपको बताया कि यह वज़े हो जाती है दूसरा लीग ने criminal veto भी मांगी है उसका मतलब यह है कि अगर इस फैसले में फैसला कोई भी फैसला लिया गया है अगर उसमें Muslims ready नहीं है उस फैसले को मानने के लिए तो उस फैसले को two third majority से पास होना होगा तब ही वो फैसला हो सकता है मतलब league government में भी अपनी एक veto चाहती है कि अगर Muslim members ready नहीं है मानने को वो जो 14-5 member हैं तो फिर वो फैसला उसके ने अपनी से को बढ़ाने की कोशिश की है तो यह तो major demand Muslim league की है कि Muslims को nominate करना है तो league ही करेगी और यह two third majority चाहिए होगी अगर Muslims suppose करते कि फैसले को इस पे obviously Congress will be तैयार नहीं है जिन्ना का यह demand करना कि Muslims को nominate करना का जिम्मेदारी सिर्फ Muslims के league के पास रहेगी यह इसलिए भी स non-muslim leagues पंजाब में unionist party है, Muslims की party है, बंगाल में क्रिशक प्रजा party है, obviously we will क्यों और Muslim parties को forgo कर देगा सिर्फ Muslim league का support पाने के लिए, वो भी तो Muslims है, even though they are non-muslim league, तो यह एक और वज़े है कि जिन्ना के पास जो जिन्ना का logic है वो unfounded है, solid नहीं है, तो एक वज़े यह भी बन ज जाती है, अंग्रेजों की responsibility यह है कि वो ठोथ फैसला नहीं ले पा रहे हैं, वो अभी भी सकता छोड़ना नहीं चाहते हैं, उनको दिख रहा है कि यह erosion of authority होता जा रहा है, still they wanted to stick to India, समिधान के setup का कोई future proper plan उनके इस खिमला कॉंटरेंस में डिसकस नहीं किया गया है, वेव to tolerate this, and he insisted that all Muslim representatives would be chosen by DJ, जैसे मैंने आपको पहले बताया, इननिस्ट पार्टी को भी तो Muslims के हैं, उनको लेना चाहता है वेवल पर जिनना इसले रेडी नहीं है, यहां पर वेवल भी कुछ खास नहीं करता है, जिनना की बात को, almost मान ही लिया जाता है, this way, this particular conference came to an end, it was clear that the British imperialists were behind Muslim communism and were trying to encourage it against the rising tide of force of Indian nationalism, चर्चिल का यह मकसद था ही कि यह solution नहीं निकलना चाहिए, तो उन्होंने जिनना की जो वीटो है, जिसे कर्मिनल वीटो कह दिया गया, इस पर उन्होंने कोई बहुत जादा opposition नहीं दिखाया है, ultimately, the dissolution of the conference gave जिनना the criminal veto an effect, thereafter, the satisfaction of the league became very very important for any kind of settlement, शिमला conference के failure के बाद, यह समाझ में आ गया है कि nothing which is not accepted by a leak will be solution to problem of India, and leak का जो footprint है, political footprint है, वो बहुत जादा बढ़ता जा रहा है, and ultimately, there will be partition of India this way, because we will did not strongly oppose the criminal veto being demanded by जिनना, rather, उसको conference को fail होने दिया, इस से जिनना को एक message दे दिया है, now you can have your say in the decision that are going to be taken for India, and this way, शिमला conference again failed, fail हो जाती है, शिमला conference, so, और इसी के बाद, वहाँ election होने लगे है, जुलाई उनिस सो पैतालेस में, जहाँ पर labor government form हो जाएगी, और labor government फिर फैसला करेगी, जो इंग्लेंड की labor government है कि अब भारत को आजाद कर दिया जाए, इसके बारे में हम अगले वीडियो में discuss करेंगे, thanks a lot for watching this,